Hello guys, welcome to study time with new informative video. आज हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जो RO ARO 2016 वाली परीक्षा है उसके बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि बच्चे लगातार पूछ रहे हैं कि sir RO ARO 2016 वाली जो परीक्षा है इसमें Negative Marking होगी या नहीं होगी, क्योंकि जो 2016 में जो नोटिफिकेशन आया था उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था कि Negative Marking होगी। तब आयोग में Negative Marking नहीं होती थी, लेकिन 2017 का जब एग्ज़ाम हुआ तब से इसमें Negative Marking शुरू कर दी गई थी और अब ये जो एग्ज़ाम है 2020 में होने जा रहा है और बहुत सी जगह चर्चा चल रही है कि इसमें Negative Marking होने जा रही है। तो बच्चों के मन में संदेह है कि नोटिफिकेशन में तो ऐसा कुछ भी नहीं है और बच्चे लगातार बोल रहे हैं कि जो चर्चा है वो इस बात की चल रही है कि Negative Marking होगी। तो इस बात की क्या सत्यता है कि क्वेश्चन पेपर जो होगा वो Negative Marking वाला होगा या विदाउट Negative Marking होगी। तो मैं यहाँ पर वही आपको बताने वाला हूँ। आयोग से मैंने ये जानकारी एकत्र की है और वहाँ के जो हमारे विश्वसनीय सूत्र हैं वहाँ से भी खबर मिली है इस संबंध में कि इसमें Negative Marking होगी या नहीं होगी। जैसा कि आप जानते ही हैं, जो RO ARO 2016 वाला जो ये एग्ज़ाम है ये 20 सितंबर को होने जा रहा है। हालांकि पहले 13 सितंबर को था, लेकिन इसको पोस्टपोन कर दिया गया और अब ये 20 सितंबर को है। तो टाइम बहुत ही कम बचा हुआ है। तो आप अपनी जो पढ़ाई है, जो आप अपनी पढ़ाई जिस स्ट्रेटजी के साथ कर रहे हैं वैसे ही करते रहें, क्योंकि समय बहुत कम बचा हुआ है। और इन सब बातों पर ध्यान देने का कोई मतलब नहीं है कि Negative Marking होगी या नहीं होगी। अगर होती है तो भी आपके लिए अच्छा है और नहीं होती है तो आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जो भी आयोग कदम उठाता है वो स्टूडेंट्स के भले के लिए ही उठाता है। हालांकि आयोग को पहले से ये बता देना चाहिए था कि Negative Marking होगी या नहीं होगी। अभी तक इस संबंध में कोई नोटिस भी जारी नहीं किया गया है, लेकिन जो मुझे जानकारी मिली है आयोग के विश्वसनीय सूत्रों से, वो यही मिली है कि इसमें Negative Marking होने जा रही है। 90% चांस है कि Negative Marking होगी और इस संबंध में 2 या 3 या 4 दिन में आपको कोई नोटिस भी देखने को मिल सकता है आयोग की तरफ से। अगर नोटिस नहीं आता है तो आपका ये काम होगा कि जब आप एग्ज़ाम में पेपर दे रहे हों, एग्ज़ाम में जब आप पेपर देखें तो पहले उसमें जो रूल लिखे रहते हैं उनको अच्छे से पढ़ लें, उसमें क्या दिया गया है, Negative Marking के लिए बोला गया है या नहीं बोला गया है, उसको ज़रूर अच्छे से पढ़ लें अगर आयोग नोटिस जारी नहीं करता है। और अगर इस संबंध में आयोग कोई नोटिस जारी कर देता है कि Negative Marking नहीं होगी या होगी, तब फिर आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन जो हमें जानकारी मिली है वो यही है कि इसमें Negative Marking होने जा रही है और आयोग ने ये निर्णय ले भी लिया है। अब नोटिफिकेशन निकालते हैं, कब निकालते हैं इस संबंध में कोई सूचना नहीं मिली है कि दो चार दिन कब निकालेंगे, लेकिन ये निर्णय लिया जा चुका है कि इसमें Negative Marking की जाएगी। हालांकि दस परसेंट चांस ये भी हैं कि Negative Marking ना भी हो, अभी उसमें चर्चा चल रही है, निर्णय लिया जा चुका है कि करें या नहीं करें। तो आप एक बात का ज़रूर ध्यान दें कि Negative Marking हो या ना हो, पेपर में जो रूल दिए हों उन्हें ज़रूर अच्छे से पढ़ लें, तभी आप अपना पेपर सॉल्व करें। अगर Negative Marking नहीं है तो पूरे क्वेश्चन सॉल्व करें, अगर Negative Marking हो तो अपने हिसाब से आप देख लें कि आपको कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, क्योंकि जब पहले से पता रहता है हमें कि Negative Marking नहीं है तो हम जो माइंड सेट करके जाते हैं वो कंप्लीट क्वेश्चन करने के लिए जाते हैं, और जब Negative Marking होती है तो हमारे माइंड में कहीं ना कहीं एक पॉइंट होता है कि Negative Marking है और क्वेश्चन हमें ध्यान से अटेम्प्ट करना है। तो यही थी न्यूज़ कि आयोग ने निर्णय ले लिया है इस संबंध में कि Negative Marking होगी और जल्द ही इसका आपको नोटिस भी देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ मैं आपको बता दूं कि हमें जो जानकारी मिलती है वो आयोग के विश्वसनीय सूत्रों से मिलती है, जो वहाँ मीटिंग हो रही होती हैं उन्हीं सब की जानकारी हमें पहले से प्राप्त हो जाती है। लेकिन अभी उसमें कितनी सत्यता है इस संबंध में मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ कि ये होगी या नहीं होगी। जो वहाँ मीटिंग हुई है उसमें जो निर्णय लिया गया है वो सारी जानकारी मैं आपको प्रदान कर रहा हूँ। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर इस संबंध में कोई नोटिस आता है तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी प्रदान कर दी जाएगी। Thank you.